Hey guys welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला makeup look. ये मैंने स्पेशली राखी के लिए क्रिएट किया है और ये makeup लुक बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत ही Easy है, कोई भी इसे क्रिएट कर सकता है। अभी Rakshabndhan आने ही वाला है तो आप इस makeup को अपने आने वाले Rakshabndhan पे क्रिएट कर सकते हो। और स्पेशली मैंने ये डे के लिए क्रिएट किया है।
क्योंकि राखी का जो फेस्टिवल है हम लोग दिन में मनाते हैं, इसीलिए हम लोगों को ज़्यादा चमक धमक वाली चीज़ें नहीं चाहिए होती है इसमें, तो इसीलिए सिंपल सा makeup लुक रखा है। अगर आप बिगिनर हो तो भी आप इसे क्रिएट कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने ये makeup लुक किया है। तो, तो सबसे पहले मैंने अप्लाई किया है लिप बाम, निविया का लिप बाम मैंने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अप्लाई किया है। उसके बाद मैं अपने फेस को टोन करने के लिए ये ग्रीन टी टोनर यूज़ कर रही हूँ। आपकी अगर ऑयली skin है मेरी तरह तो आप भी ये ग्रीन टी टोनर यूज़ कर सकते हो। ये आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है, आपकी skin को बहुत अच्छा बना देता है, स्मूथ बना देता है, सॉफ्ट बना देता है। उसके बाद मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। ये है गुड वाइब्स का रोज़ हिप सीरम। ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा है, मेरे फेवरेट में से एक सीरम है ये और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए ये सीरम मैं यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर कोई भी मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ नहीं करूँगी, बहुत अच्छा सीरम है। आप अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए ये वाला सीरम यूज़ कर सकते हो। इससे आपकी skin बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है और आपका जो makeup है वो लॉन्ग लास्टिंग रहता है और इसको एब्जॉर्ब होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर आप एक मिनट तक इसे एब्जॉर्ब होने दोगे उसके बाद आपको प्राइमर यूज़ करना है। इससे आपके पोर्स जो है वो मिनिमाइज़ होते हैं, ब्लर होते हैं।
प्राइमर का यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो ये मैं कलर बार का प्राइमर यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ।
तो इस तरह से आपको प्राइमर यूज़ करना है और प्राइमर अच्छे से लगा लेना है ताकि आपके जो पोर्स है वो मिनिमाइज़ हो जाएंगे। उससे आपका जो फेस है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। और इसे लगाने के बाद जब आप फाउंडेशन लगाओगे तब आपका जो फाउंडेशन है वो अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा और जो आपके फाउंडेशन में केमिकल होता है वो डायरेक्टली अंदर नहीं जाएगा। तो इसी वजह से आपके जो skin है वो सेफ रहेगी इसकी वजह से। तो आपको कोई भी प्राइमर यूज़ करना ही चाहिए और अगर आपके पास प्राइमर नहीं है तो आप एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने लॉरियल का इनफेलिबल फाउंडेशन यूज़ किया है और ये थोड़ा सा आपको शेड लाइट लग रहा होगा बट बाद में थोड़ा सा ठीक हो जाएगा। वैसे भी आप जब भी फाउंडेशन लेते हो तो एक शेड अपने शेड से लाइट ही लेना चाहिए क्योंकि थोड़ी देर के वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, फिर आपके शेड में आ जाता है। तो इसीलिए थोड़ा सा लाइट ही शेड लेना चाहिए। तो मैं ना क्या करती हूँ, पहले ही लाइट शेड ले लेती हूँ थोड़ा सा, उसके बाद वो जो ब्लेंड करती हूँ और थोड़ी देर के बाद वो ऑक्सीडाइज हो जाता है तो मेरे शेड में आ जाता है। कुछ कुछ फाउंडेशन नहीं ऑक्सीडाइज होते हैं बट ज़्यादातर फाउंडेशन ऑक्सीडाइज होते ही है। तो ये थोड़ी देर के बाद मेरा शेड ले लेगा। तो यहाँ पर थोड़ी देर मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और ब्लेंड करने के लिए थोड़ा सा टाइम देना ज़रूरी होता है क्योंकि अगर आप अच्छे से नहीं करते हो ना तो आपका जो makeup है वो पैची पैची दिखता है, इसीलिए थोड़ी देर टाइम देना है ब्लेंड करने के लिए। makeup प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हो तो उसे ब्लेंड करने के लिए थोड़ा टाइम दीजिए तो अच्छे से आपका makeup उभर के आएगा। तो अंडर eyes के नीचे मुझे थोड़ी सी ज़रूरत लग रही थी इसकी कंसीलर की, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई कर लिया और उसे भी अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। पहले छोटे मिनी ब्यूटी ब्लेंडर से मैंने ब्लेंड किया, उसके बाद वो जो मेरा बड़ा ब्यूटी ब्लेंडर था उससे मैंने ब्लेंड किया और ब्यूटी ब्लेंडर मैंने स्क्वीज़ कर लिया था, पानी में डाल के थोड़ा सा उसको निचोड़ लिया था और उसको यूज़ किया बाद में, तो क्योंकि प्रोडक्ट वो सोक नहीं करता है फिर ज़्यादा, इसी वजह से वैसे ब्यूटी ब्लेंडर आप यूज़ करते हो ना, ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर, तो प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा सोक कर लेता है, इसीलिए वेट ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करना चाहिए। उसके बाद मैं मैं ये फेसेस का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ इसे सेट करने के लिए। आपके फाउंडेशन और जो कंसीलर आपने लगाया था उसे सेट करने के लिए मैं ये कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ और इसे अच्छे से टैप टैप करके लगा लूँगी और इससे अच्छे से आपका जो फाउंडेशन है, आपने जो कंसीलर अप्लाई किया था वो सेट हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर आईब्रोज़ को फिल करने के लिए ये म्यूजिक फ्लावर का जेल आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। इसमें मैं ब्लैक शेड ले रही हूँ, इससे अपने आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी और थोड़ा थोड़ा सा प्रोडक्ट लेना है आपको, ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लेना है, नहीं तो फेक लगने लगेगी आपके आईब्रोज़। और इस तरह से बहुत ही कम प्रोडक्ट से मैंने अपने आईब्रोज़ को फिल किया है। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का rose in the air palette. ये मेरा फेवरेट पैलेट है, बहुत अच्छा लगता है मुझे ये पैलेट। इसमें से शेड भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, डार्क शेड है, कुछ लाइट शेड है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं इसमें के शेड, इसीलिए मैं ज़्यादातर यही वाला पैलेट यूज़ करती हूँ। वैसे मैं मेरे पास तीन चार पैलेट होंगे, बट इसमें से ज़्यादा ही यूज़ होता है ये वाला पैलेट। इसमें से मैंने ये डार्क ब्राउन शेड लिया है और उसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और उसके बाद ऊपर मैं थोड़ा सा लाइट ब्राउन शेड लगा के अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आई शेडो में भी ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप ब्लेंड नहीं करते हो आपका आई शेडो तो वो भी पैची पैची लगने लगता है। तो इसी तरह से मैंने आई शेडो अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, दोनों eyes मेरी कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं यहाँ पर यूज़ करती हूँ लाइनर के लिए मेरा फेवरेट लाइनर लैक्मे का इंस्टा लाइनर, और ये मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट लाइनर है और इसे रेगुलर यूज़ करती हूँ और बहुत दिनों तक चल जाता है। आपको मैं बहुत बार बता चुकी हूँ इसके बारे में और बहुत से लोग मुझे पूछते हैं कि आप कौन सा लाइनर यूज़ करते हो, तो इसी वजह से मैं आपको बहुत बार बताती हूँ कि मैं ये लैक्मे का इंस्टा लाइनर यूज़ करती हूँ और इससे मुझे ना बहुत अच्छा लगता है ये वाला लाइनर, मुझे जल्दी से लग भी जाता है, थोड़ा सा ड्राई होने में थोड़ा सा टाइम लेता है बट लग जल्दी जाता है और एप्लीकेटर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है इसका, जल्दी से लग जाता है। और आप अगर बिगिनर हो तो उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है ये, आप इससे मतलब प्रैक्टिस कर सकते हो आपकी, और बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, एक सौ दस रुपये का या एक सौ बीस रुपये का मिल जाएगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पर काजल यूज़ किया है, ये है मेबलिन का सुपर ब्लैक काजल। इसे मैंने अपने लोअर वाटर लाइन और अपर वाटर लाइन पे यूज़ किया है। अपर वाटर लाइन पे यूज़ करना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि आपके जो वो गैप दिखती है उससे नहीं दिखती है, वो जो आप मस्कारा लगाने के बाद या लाइनर लगाने के बाद जो नीचे गैप दिखती है वो अगर आप वाटर लाइन पे, अपर वाटर लाइन पे लगाते हो तो उससे नहीं दिखेगी। तो इस तरह से ये लगा लिया है मैंने काजल और उसके बाद ये मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। ये है मेबलिन का लैश सेंसेशनल मस्कारा। ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, वाटरप्रूफ मस्कारा है और बहुत ही अच्छे से इसकी इससे लैशेज हो जाती है आपकी। इससे आपकी लैशेज़ बहुत ज़्यादा लॉन्ग दिखती है, आपको फेक लैशेज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और उसके बाद मैं यहाँ पर अपने फेस को कॉन्टर करूँगी और ज़्यादा कॉन्टर नहीं करने वाली हूँ मैं, क्योंकि डे का टाइम होता है, डे पे makeup करना होता है हमें ये, तो इसी वजह से एकदम ज़्यादा कॉन्टरिंग नहीं करूँगी, हल्का हल्का सा कॉन्टरिंग करूँगी। और मैं ये शिवाना का अल्ट्रा ब्लश पैलेट यूज़ कर रही हूँ, इसमें से ही कॉन्टरिंग शेड यूज़ कर रही हूँ। और अच्छे से यहाँ पर चिक्स पे कॉन्टरिंग करूँगी और उसके बाद नोज़ पे थोड़ी सी कॉन्टरिंग करूँगी और ये जॉ लाइन पे थोड़ी सी कॉन्टरिंग करूँगी, बस इतनी ही कॉन्टरिंग करूँगी और वो भी बहुत ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि एकदम ज़्यादा भड़कीला नहीं दिखना चाहिए कि डे का टाइम है और natural makeup लगना चाहिए इसीलिए। और ये ऑरेंज शेड जो है इसमें से ही, यही ब्लश पैलेट में से वो मैं यूज़ करने वाली हूँ अपने चिक्स पे, अपने ब्लश के लिए। और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये वाला शेड मुझे। इसे भी मैं ज़्यादा अप्लाई नहीं करूँगी, हल्का हल्का सा ही अप्लाई करूँगी। उसके बाद मैं ये मास्टर क्रोम हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, ये है मेबलिन का मास्टर क्रोम हाइलाइटर और इसे भी मैं ज़्यादा अप्लाई नहीं करूँगी, सिर्फ आपका नेचुरल ग्लो आना चाहिए आपके फेस पे, बस इतना ही लगाऊँगी। और आप देख सकते हो बस मैंने बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं किया है, अपनी फिंगर की हेल्प से ही अप्लाई कर रही हूँ, कोई ब्रश का यूज़ नहीं कर रही हूँ। बस इसी तरह से आपको हाइलाइटर अप्लाई कर लेना है, जो जो चीज़ पे आप हाइलाइटर अप्लाई करना चाहते हो, जैसे कि नोज़ पे, आपके फोरहेड पे, आपके चिक्स बोन पे और उसके बाद आपके ये क्यूपिड्स बो पे और चिन पे, इस तरह से आपको हाइलाइटर अप्लाई कर लेना है। और उसके बाद आपको अच्छे से उसे ब्लेंड करना है। जब आप इसे अच्छे से ब्लेंड करोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि एक नेचुरल सा ग्लो आपके फेस पे ही है, मतलब आपने हाइलाइटर वगैरह नहीं अप्लाई किया है। और उसके बाद मैं सेटिंग स्प्रे यूज़ करूँगी, यहाँ पर मैं एडीएस का सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद अच्छे से इसे ड्राई होने तक वेट करूँगी और जो एक्सिस है वो मैं इस तरह से अपने ब्यूटी ब्लेंडर से सोक कर लूँगी। तो इस तरह से ये ब्यूटी ब्लेंडर थोड़ा सा घुमा लेने से जो एक्सिस है वो सोक कर लेगा। उसके बाद मैं ये एस क्यू की जो लिपस्टिक है, मतलब लिक्विड लिपस्टिक, वो यूज़ कर रही हूँ। इसका शेड कुछ तो भी रेड हॉट डेट नाइट इस तरह से कुछ तो भी शेड है इसका, मुझे याद नहीं आ रहा है अभी, तो वो शेड मैं यूज़ कर लूँगी। और ये बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब अगर आप ये एक लिपस्टिक ही अप्लाई करते हो ना तो इससे आपका लुक बहुत अच्छा मतलब उभर के आता है। तो इसीलिए मैं ये वाली लिपस्टिक बहुत ज़्यादा अप्लाई करती हूँ। और आपने देखा भी होगा, अगर जल्दी से मुझे रेडी होना होता है तो ये लिपस्टिक अप्लाई कर लेती हूँ। इससे ना मतलब ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा अच्छे से makeup किया है आपने।
और बस इस तरह से इयरिंग्स पहन लूँगी और उसके बाद ये वाले इयरिंग्स मीशो से है, आपने देखी ये हॉल में। और उसके बाद ये आ, मेरे पास चूड़ियाँ है वो पहन लूँगी। तो यहाँ पर मैंने ज्वेलरी जो है वो गोल्डन पहनी है तो सारी ज्वेलरी गोल्डन पहनी है तो इसीलिए ये चूड़ियाँ भी मैंने बीच में गोल्डन डाली है और आजू बाजू से ये रेड डाली है। तो रेड मतलब ये सेट ही है पूरा, इसीलिए मैंने ये वाला सेट डाला है।
यहाँ पर मेरा makeup लुक कंप्लीट हो गया है और ये है मेरा final look. I hope guys आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल भी रहा होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि उनको भी हेल्प मिल जाए सिंपल सा makeup करने के लिए राखी पे। और और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। इस चैनल पे मैं डेली व्लॉग्स डालती हूँ और कभी-कभी हॉल वीडियोज़ और कभी-कभी फैशन वीडियोज़ और कभी-कभी इस तरह से makeup लुक भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ आपकी डिमांड पे। तो आई होप आपको ये चैनल पसंद आएगा और बस चेक कर लेना और आपको अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर देना। इसके साथ मेरे दो और चैनल है तो आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लस इंस्टा का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट व्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all and happy Rakshabandhan in advance. और घर पे रहना, सेफ रहना और हैप्पी रहना।